हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। Magnet brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज प्रोवाइड कराए जाते हैं। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो देर किस बात की, आइए और जुड़िए Magnet brains के साथ। तो आज के सेशन में मैं आपके लिए लेके आई हूँ class 9th की social science में bihar board के इकोनॉमिक्स का एक चैप्टर जिसका नाम है बेकारी या बेरोजगारी। ये चैप्टर जो है हम तीन पार्ट्स में पढ़ चुके हैं। इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी हम देख चुके हैं, इसके सॉल्यूशन भी देख चुके हैं। अब आज हम देखने वाले हैं इसके most important questions, यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन और उनके आंसर। और ये क्वेश्चन आंसर हम तीन पार्ट में करने वाले हैं, जिसमें कि रहेंगे आपके अति लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर रहेंगे, उसके बाद जो है आपके रहेंगे कुछ लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर और उसके बाद रहेंगे आपके कुछ दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर। तो आप सभी को मैं कई बार पहले भी बता चुकी हूँ कि अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर कितने कितने शब्दों में या कितनी लाइन में हमें लिखने हैं। तो चलिए आज फिर से हम शुरू करते हैं और एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि जो अपने इस चैप्टर के जितने भी अपन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, तो अति लघुत्तरीय प्रश्नों में, अति लघुत्तरीय प्रश्नों में जो है सबसे पहले हमें सिर्फ एक या दो लाइन में अति लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तर देने हैं। उसके बाद हम लघुत्तरीय प्रश्नों की तरफ जाएंगे तो लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तर जो हैं हमें दो से चार लाइन में देने हैं। और उसके बाद हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर की तरफ जाएंगे तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर जो हैं हमें कम से कम आठ से दस लाइन के अंदर लिखने हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो अब सबसे पहले आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है? सबसे पहले आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि आज के इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और साथ ही साथ उसके बाद तीसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी क्या बनती है? तीसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती है कि आज का जो सेशन है, आज का जो सेशन है वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन का। तो जितने भी क्वेश्चन के आंसर मैं आपको आज बताऊंगी उसके पहले, उसके पहले जो है उसके आंसर आपके कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, इसके कई सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कराए हैं, साथ ही साथ इसके पूरे अभ्यासगत प्रश्नोत्तर भी मैंने करवाए हैं। तो अब आपको ये चैप्टर जो है बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आ, इसके जो आंसर हैं वो आपको ही देने हैं, क्योंकि क्योंकि परीक्षा में आंसर जो है आपको ही लिखने हैं, आंसर मुझे परीक्षा में नहीं लिखने हैं। यहाँ तो मैं आपको पढ़ा दूंगी, यहाँ तो मैं आपको सब सिखा दूंगी और बता ही रही हूँ, लेकिन एग्जाम में परफॉर्म किसे करना है? एग्जाम में परफॉर्म जो है आपको ही करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। और शुरू करने से पहले जितने भी लोग इस सेशन से जुड़ चुके हैं, फटाफट से जल्दी से जल्दी इस सेशन को जो है ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, और जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएं उनका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो most important question जो है, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो है बेकारी के, वो कुछ इस तरीके से है। <coughs> तो सबसे पहले आपके सामने आते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर। अति लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर में पहला प्रश्न है आपके सामने और इसका उत्तर आपको ही देना है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर वन है कि बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं? बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं? फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए। आपको एक सुंदर सी एक से दो लाइन में एक डेफिनेशन लिखनी है, एक परिभाषा लिखनी है बेरोजगारी की, बेकारी की। तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बता दीजिए कि बेकारी और बेरोजगारी क्या होती है। तो जब तक आप कमेंट करके बताते हैं तब तक हम यहाँ भी आपका एक आंसर देख लेते हैं। इसकी एक सुंदर सी परिभाषा फटाफट से अपन देख लेते हैं। तो बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं? <coughs> जैसा कि मैं आपको कई बार बता चुकी हूं कि बेकारी या बेरोजगारी वो स्थिति होती है कि जब व्यक्ति काम करने के लिए तो तैयार हो लेकिन उसके पास काम करने के लिए कोई काम ना हो, यानी कि व्यक्ति रोजगार के लिए इच्छुक तो है, काम करने के लिए इच्छुक तो है, लेकिन उसके पास काम करने को काम नहीं है, उसके पास रोजगार का कोई साधन नहीं है। जो काम वो करना चाहे उसे अपने मन के मुताबिक काम करने का अवसर ना मिलना ही बेकारी या बेरोजगारी की स्थिति पैदा करता है। तो जल्दी से अब अपन इसका आंसर एक बार फिर से देख लेते हैं। तो जब काम करने वाले व्यक्तियों को <coughs> जब काम करने वाले व्यक्तियों को इच्छा एवं योग्यता, इस पे ध्यान देना, इच्छा एवं योग्यता रहने पर भी प्रचलित मजदूरी पर काम नहीं मिलता तब इसे बेरोजगारी कहते हैं। किसे कहते हैं बेरोजगारी? कि जब काम करने वाले व्यक्तियों को इच्छा एवं योग्यता दोनों के रहते हुए भी, इसमें ऐसा नहीं होता कि व्यक्ति खुद से काम करना ही नहीं चाहता, वो तो क्या हो गया, जब व्यक्ति काम खुद ना करना चाहे तब वो स्थिति कैसी हो सकती है, तब वो एक आलस की स्थिति हो सकती है। लेकिन जब व्यक्ति की इच्छा भी है, व्यक्ति के पास योग्यता भी है, तब भी उसे काम करने के अवसर ना मिले तो वो स्थिति क्या कहलाएगी, तब वो स्थिति कहलाएगी बेरोजगारी की स्थिति कहलाएगी। तो बेरोजगारी की ओवरऑल परिभाषा क्या बनती है? बेरोजगारी की परिभाषा बनती है कि जब काम करने वाले व्यक्तियों को इच्छा एवं योग्यता रहने पर भी प्रचलित मजदूरी पर काम नहीं मिलता है तब इसे बेरोजगारी कहते हैं। क्लियर हुई बात? बेरोजगारी को पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं, इस डेफिनेशन के माध्यम से आपको एक बार और क्लियर हो गया होगा। तो चलते हैं दूसरे सवाल पर, दूसरे क्वेश्चन पर, और उसका भी आंसर आपको ही कमेंट करना है। तो चलिए फटाफट से हम <coughs> देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, शिक्षित berojgari kya hai? शिक्षित बेरोजगारी का सबसे पहले जो है आपको एक कमेंट ये करना है कि शिक्षित बेरोजगारी किस तरीके की बेरोजगारी का प्रकार है। मैंने आपको बेरोजगारी के दो प्रकार बताए थे। सबसे पहले एक बताया था मैंने ग्रामीण बेरोजगारी और एक बताया था मैंने आपको शहरी बेरोजगारी। तो कमेंट करके फटाफट से आप बता दीजिए कि शिक्षित बेरोजगारी ग्रामीण बेरोजगारी का प्रकार है या फिर शहरी बेरोजगारी का प्रकार है। साथ ही साथ साथ ही साथ आपको ये भी बताना है कि ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार कौन-कौन से होते हैं और शहरी बेरोजगारी के भी कुछ प्रकार होते हैं, वो भी बताने हैं। तो उसी में से शिक्षित बेरोजगारी जो है किस प्रकार की बेरोजगारी का प्रकार है वो बताना है। और क्वेश्चन आपके सामने क्या है? क्वेश्चन आपके सामने है कि शिक्षित berojgari kya hai. तो इस क्वेश्चन के माध्यम से कितने क्वेश्चन निकल के आए। सबसे पहली बात कि बेरोजगारी के कितने प्रकार होते हैं, ग्रामीण बेरोजगारी और शहरी बेरोजगारी। अब आपको बताना है कि ग्रामीण बेरोजगारी के प्रकार कौन से हैं और शहरी बेरोजगारी के प्रकार कौन से हैं। और तीसरा क्वेश्चन आपको बताना है कि शिक्षित बेरोजगारी ग्रामीण बेरोजगारी का प्रकार है या फिर शहरी बेरोजगारी का प्रकार है। और चौथा क्वेश्चन कौन सा है, ये है आपके सामने। तो तीन क्वेश्चन जो मैंने इस क्वेश्चन से निकाल के आपसे पूछे हैं उनके आंसर आपको कमेंट करने हैं। और शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है वो अपन इधर देख लेते हैं। चलिए तो जब समाज के शिक्षित वर्ग के लोगों को उनकी शिक्षा एवं योग्यता के अनुसार काम नहीं मिलता है, यानी कि व्यक्ति शिक्षित तो है लेकिन उसकी शिक्षा, जो शिक्षा उसने ग्रहण की और उसकी योग्यता, उसकी क्वालिफिकेशन के अनुसार अगर उसको काम नहीं मिलता है तो उस स्थिति को क्या कहा जाता है? उस स्थिति को कहा जाता है शिक्षित बेरोजगारी। यानी कि व्यक्ति शिक्षित और योग्यताधारी भी है तब भी उसे काम नहीं मिलता है तो वो स्थिति कही जाती है शिक्षित बेरोजगारी की स्थिति कही जाती है। यानी कि जब समाज के शिक्षित वर्ग के लोगों को उनकी शिक्षा और योग्यता दोनों के अनुसार काम नहीं मिलता है, यानी कि जिस प्रकार की उनके पास क्वालिफिकेशन है और जिस तरीके की एजुकेशन उनने ग्रहण की है, शिक्षा ग्रहण की है, उसके अनुसार उनके मन के मुताबिक अगर उनको काम नहीं मिलता है तो वो स्थिति क्या कही जाती है? शिक्षित बेरोजगारी की संज्ञा उस बेरोजगारी को दी जाती है या वो स्थिति शिक्षित बेरोजगारी की स्थिति कहलाती है। क्लियर हुई बात? जो क्वेश्चन मैंने आपसे तीन क्वेश्चन पूछे हैं उनके आंसर जो है कमेंट में आ जाने चाहिए। उम्मीद है कि कमेंट बॉक्स में आपने उन क्वेश्चन के आंसर दे दिए होंगे। चलिए तो बढ़ते हैं आज के तीसरे क्वेश्चन पे। तीसरा <coughs> अति लघुत्तरीय प्रश्न है आपके सामने। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है, हमारी अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है? सबसे पहले क्या निकल के आता है? सबसे पहले ये निकल के आता है कि अदृश्य बेरोजगारी आखिर क्या होती है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको देना है, अदृश्य बेरोजगारी या छिपी हुई बेरोजगारी या प्रच्छन्न बेरोजगारी, ठीक है। तीन तरीके की, तीन तरीके से इसको अपन देख सकते हैं, यानी कि अदृश्य बेरोजगारी को छिपी हुई बेरोजगारी या प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है, ठीक है। तो इसके डेफिनेशन जो है वो आपको ही बतानी है। उसके बाद, उसके बाद क्वेश्चन क्या है कि हमारी अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में पूछा गया है कि <coughs> किस क्षेत्र में अदृश्य बेरोजगारी जो है पाई जाती है? हमारी अर्थव्यवस्था के कितने क्षेत्र थे? तीन क्षेत्र थे। उन तीन क्षेत्रों में से प्राथमिक, द्वितीयक या तृतीयक क्षेत्र, यानी कि कृषि क्षेत्र, दूसरा था अपना औद्योगिक क्षेत्र, तीसरा था सेवा क्षेत्र। तो इन तीन क्षेत्रों में से किस क्षेत्र में अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है, ये सवाल आपसे पूछा गया है, जिसका उत्तर आपको एक से दो लाइन में देना है। और इसके पहले मैंने आपसे क्या पूछा? अदृश्य बेरोजगारी से संबंधित मैंने आपसे क्या पूछा कि अदृश्य बेरोजगारी जो है वो क्या होती है, उसका आंसर जो है आपको कमेंट में बताना है। उसका आंसर मैं नहीं बताऊंगी, मैं आपको बताने जा रही हूं कि हमारी अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में जो है अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है। अगर आपको पता है तो इसका आंसर भी आप दें कमेंट में। चलिए तो देखें इसका आंसर। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी अर्थव्यवस्था के कितने क्षेत्र होते हैं। हमारी अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र। तीन क्षेत्र होते हैं। प्राथमिक क्षेत्र में क्या आता है? प्राथमिक क्षेत्र में आती है कृषि। द्वितीय क्षेत्र में क्या आता है? सारे उद्योग, उद्योग आते हैं, यानी कि जो औद्योगिक संरचना है वो आती है, यानी कि विनिर्माण संबंधित जो भी प्रोसेस है वो सारी चीजें किसमें आती हैं? द्वितीय क्षेत्र में आती है। तृतीय क्षेत्र की बात करें तो तृतीय क्षेत्र से संबंधित अपन ने एक पूरा चैप्टर पढ़ा है, रोजगार एवं सेवाएं। तो सेवा क्षेत्र जो है वो आता है तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। क्लियर हुई ये बात? तो <clears throat> जो प्राथमिक क्षेत्र है, हम बात किसकी कर रहे हैं? क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछा गया आपसे? क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि अदृश्य बेरोजगारी किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो हमारी अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में, प्राथमिक क्षेत्र में जो है अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है, जिसमें क्या क्या आता है? जिसमें कृषि एवं इससे संबंधित क्रियाकलाप में आवश्यकता से बहुत अधिक व्यक्ति लगे हुए हैं, यानी कि अदृश्य बेरोजगारी अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र या कृषि क्षेत्र में ही क्यों दिखाई देती है, कैसे दिखाई देती है? क्योंकि कि जो कृषि क्षेत्र है या उससे संबंधित जो भी क्षेत्र है, ठीक है, कृषि क्षेत्र या उससे संबंधित जो भी क्रियाकलाप है उसमें आवश्यकता से बहुत अधिक व्यक्ति लगे हुए हैं, तो अदृश्य बेरोजगारी की स्थिति यहाँ पे पैदा हो रही है। यानी कि देखने में तो लग रहा है कि बहुत सारे व्यक्ति जो है रोजगार में लगे हुए हैं, लेकिन आवश्यकता से अधिक लगे हुए हैं, यानी कि जितने व्यक्तियों की आवश्यकता उस क्षेत्र में नहीं है काम करने की, उससे ज्यादा व्यक्ति लगे हुए हैं। तो इस स्थिति को क्या कहा गया है? अदृश्य बेरोजगारी कहा गया है। और अदृश्य बेरोजगारी यानी कि छिपी हुई बेरोजगारी या फिर प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है किस क्षेत्र में है? कृषि क्षेत्र में है। यानी कि जब किसी क्षेत्र में आवश्यकता से अधिक व्यक्ति काम में लगे हुए हों, यानी कि जितने व्यक्तियों की आवश्यकता नहीं है उस काम को करने की, उससे कई गुना ज्यादा व्यक्ति उस काम को कर रहे हों, तो वो स्थिति क्या कहलाती है? वो स्थिति कहलाती है अदृश्य बेरोजगारी की स्थिति कहलाती है। और हमारी अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र यानी कि कृषि क्षेत्र और उससे संबंधित क्रियाकलापों में अदृश्य बेरोजगारी हमें देखने को मिलती है। क्लियर हुई ये बात? ये बात अगर क्लियर हो गई हो तो फटाफट से जो है कमेंट बॉक्स में आप थम्स अप कर दें और जो समझ में ना आया हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है उसके आंसर जरूर आपको कमेंट में बताते जाना है, फटाफट बताते जाना है, क्योंकि जो चैप्टर है हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है तो चैप्टर जो है वो बहुत ही आसान हो चुका है। क्लियर हुई बात? चलिए <coughs> तो बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर <coughs> फोर पर। अति लघुत्तरीय प्रश्नों में क्वेश्चन नंबर फोर है आपके सामने कि बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए सरकार द्वारा चलाए जा रहे दो कार्यक्रमों के नाम बताना है आपको। यानी कि बेरोजगारी की समस्या जो है उसके समाधान के लिए, उसके सॉल्यूशन के लिए सरकार ने क्या प्रयास किए हैं, सरकार ने कौन से काम किए हैं, वो आपको बताने हैं। तो उन दो कार्यक्रमों के अपन नाम देख लेते हैं फटाफट से। उन दो कार्यक्रमों के नाम कुछ इस तरीके से हैं। उत्तर है आपके सामने कि स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना एक कार्यक्रम कौन सा है जो सरकार द्वारा रोजगार की समस्या के समाधान के लिए जो है चलाया गया है, यानी कि बेरोजगारी को दूर करने के लिए चलाया गया है, वो कौन सा है? एक है आपका स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, एक हो गया आपका, ठीक है। <coughs> उसके बाद अपन दूसरा देखें तो दूसरा है संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना। एक हो गया स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना और दूसरा हो गया आपका संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना। ये दो योजनाएं जो हैं बेरोजगारों को समस्या के समाधान के लिए सरकार द्वारा चलाए जा रहे दो महत्वपूर्ण कार्यक्रम हैं। और इसके अलावा भी अगर आपको पता है, इसके अलावा भी अगर आपको पता है कि बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए सरकार ने और कौन-कौन से प्रयास चलाए हैं तो फटाफट से कमेंट करके बता दें। साथ ही साथ एक क्वेश्चन और है आपके लिए जिसका आपको कमेंट करना है, <coughs> मनरेगा योजना कब आई थी? ठीक है, ध्यान रखना, मैंने पूछा है आपसे <coughs> सॉरी, मनरेगा योजना के बारे में मैंने आपसे पूछा है। नरेगा और मनरेगा दोनों बातें एक सी हैं। नरेगा की शुरुआत कब हुई थी और मनरेगा यानी कि नरेगा में महात्मा गांधी का नाम जोड़ा गया था तो उस योजना को मनरेगा योजना कहा गया था। तो मनरेगा नाम कब पड़ा ये आपको कमेंट करके बताना है। ये भी सरकार द्वारा बेरोजगारी को दूर करने के लिए कार्यक्रम चलाया गया था। तो दो कार्यक्रम यहाँ पे आंसर में बता दिए गए हैं। एक कार्यक्रम मैंने बता दिया है मनरेगा। मनरेगा कब आया ये कमेंट करके बताना है। साथ ही साथ आपको बताना है क्या बताना है कि इन तीन के अलावा, दो ये और एक जो मैंने मनरेगा बताया, इन तीन के अलावा अगर आपको ख्याल आता है कि ये प्रोग्राम भी, ये कार्यक्रम भी सरकार ने बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए चलाए हैं, तो वो भी आपको आंसर कमेंट करके बताना है। चलिए तो बढ़े आगे। <coughs> अपने चार सवाल हो चुके हैं अति लघुत्तरीय प्रश्नों में। अगला सवाल है आपके सामने, <coughs> रोजगार अभिमुख शिक्षा से आप क्या समझते हैं? रोजगार अभिमुख शिक्षा यानी कि ऐसी शिक्षा जिससे रोजगार के साधन बढ़े, ऐसी शिक्षा जिसके जरिए व्यक्तियों को रोजगार मिले, उसे क्या कहेंगे हम? रोजगार अभिमुख शिक्षा। तो देखें इसका आंसर। चलिए <coughs> तो रोजगार अभिमुख शिक्षा वह है जिसमें किसी व्यवसाय से संबंधित शिक्षा, व्यवसाय से संबंधित शिक्षा एवं प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। सीधी सी बात है, शब्द को आप पकड़िए। शब्द को क्या पकड़ना है? शब्द आप देखिए कि पूछा गया है रोजगार अभिमुख शिक्षा, शब्द में ही पूरा उत्तर छिपा हुआ है, यानी कि ऐसी शिक्षा जो रोजगार दिलाती हो, ठीक है। तो वही आपसे पूछा गया कि रोजगार अभिमुख शिक्षा है क्या, तो यहाँ पे लिखा है <coughs> रोजगार अभिमुख शिक्षा वह है जिसमें किसी व्यवसाय से संबंधित, किसी व्यवसाय से संबंधित शिक्षा एवं प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है। व्यवसाय के जरिए लोगों को क्या मिलता है? रोजगार मिलता है, एम्प्लॉयमेंट मिलता है। क्लियर हुई बात? तो एक ऐसी शिक्षा, एक ऐसी शिक्षा या ऐसा प्रशिक्षण जिससे व्यक्ति को रोजगार मिले, वो शिक्षा कैसी हो सकती है? व्यवसाय संबंधित शिक्षा भी हो सकती है। क्लियर हुई बात कि रोजगार अभिमुख शिक्षा क्या है? बढ़े आगे चलिए। <coughs> ग्रामीण बेरोजगारी के दो मुख्य रूप कौन-कौन से होते हैं? आपसे क्वेश्चन सिक्स में अति लघुत्तरीय प्रश्नों में पूछा गया है कि ग्रामीण बेरोजगारी के आपसे पूछे गए हैं दो मुख्य रूप पूछे गए हैं। पहले क्वेश्चन में भी मैंने आपसे पूछा था, इसका आंसर आपने कमेंट भी किया है। तो चलिए देखें कि आपने जो आंसर फर्स्ट वाले क्वेश्चन में कमेंट किया था जब मैंने आपसे पूछा था, वो इस क्वेश्चन के आंसर से मैच करता है या नहीं। चलिए <coughs> तो भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में व्याप्त बेरोजगारी के दो मुख्य रूप हैं। कौन-कौन से हैं? एक तो है मौसमी बेरोजगारी, ठीक है, और एक है आपका अदृश्य बेरोजगारी। तो ग्रामीण बेरोजगारी के दो प्रकार कौन-कौन से हो गए? एक प्रकार हो गया आपका मौसमी बेरोजगारी का और ये हो गया आपका अदृश्य बेरोजगारी का। अब <coughs> अब आपको कमेंट करके क्या बताना है, एक क्वेश्चन है आपके सामने कि ये जो मौसमी बेरोजगारी और अदृश्य बेरोजगारी है, दो तरीके की बेरोजगारी जो ग्रामीण क्षेत्रों में पाई जाती है, अदृश्य बेरोजगारी और मौसमी बेरोजगारी, ये अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में पाई जाने वाली बेरोजगारी है? प्राथमिक क्षेत्र में, द्वितीय क्षेत्र में या तृतीय क्षेत्र में, या इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन आपके सामने कौन-कौन से हैं?
<coughs> क्वेश्चन क्या है, एक बार फिर से सुन लें कि ग्रामीण बेरोजगारी के जो दो प्रकार हैं, मौसमी बेरोजगारी और अदृश्य बेरोजगारी, ये बेरोजगारी भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में पाई जाने वाली बेरोजगारी है? ऑप्शन ए है आपके सामने प्राथमिक क्षेत्र, ऑप्शन बी है आपके सामने द्वितीय क्षेत्र, ऑप्शन सी है आपके सामने तृतीय क्षेत्र और ऑप्शन डी है <coughs> इनमें से कोई नहीं। फटाफट से ए बी सी डी आप कमेंट करके बताएं और अगर इन क्षेत्र में है तो वो क्षेत्र है कौन सा, ये भी आपको कमेंट करके बताना है। क्लियर हुई बात? तो <coughs> ग्रामीण बेरोजगारी के दो मुख्य रूप कौन-कौन से हैं? एक मौसमी बेरोजगारी और एक है आपकी अदृश्य बेरोजगारी। अदृश्य बेरोजगारी के बारे में मैंने अभी आपको बताया, फिर से बता देती हूँ। तो अदृश्य बेरोजगारी वो बेरोजगारी की स्थिति है जब किसी काम में आवश्यकता से अधिक व्यक्ति काम में लगे हुए हों, यानी कि देखने में तो ऐसा लग रहा है कि व्यक्तियों को रोजगार मिला है, ठीक है, लेकिन उतने व्यक्तियों की आवश्यकता ही नहीं है। ज्यादा व्यक्तियों को <coughs> किसी काम में अगर लगाया जाता है तो उनको पैसे कम मिलेंगे क्योंकि उतने, उतने व्यक्तियों की आवश्यकता ही नहीं है। जहां एक काम को दो व्यक्ति मिलके कर सकते हैं, उस काम को करने में दस व्यक्तियों को लगा दिया, ठीक है। तो जहां दो व्यक्तियों को मान लो किसी काम के लिए पचास पचास रुपए मिलने थे, अब दस व्यक्तियों को काम में लगाया गया है तो कितने रुपए मिलेंगे? दस दस रुपए मिलेंगे। तो भाई ये बेरोजगारी की स्थिति ही तो है कि यानी जितना व्यक्ति कमा सकता है, जितनी उसकी योग्यता है, उसके अनुसार उसे पर्याप्त रोजगार ना मिलना क्या चीज है? एक अदृश्य बेरोजगारी की स्थिति है। मौसमी बेरोजगारी की तरफ बढ़े <coughs> तो मौसमी बेरोजगारी की स्थिति क्या होती है? मौसमी बेरोजगारी की स्थिति भी कृषि क्षेत्र में ही पाई जाती है। किस तरीके से पाई जाती है? यानी कि जब कृषि का सीजन होगा, खेती का सीजन होगा, तब व्यक्ति के पास रोजगार होगा, तब वो व्यक्ति काम कर पाएगा। लेकिन सीजन निकल जाने के बाद जो है वो क्या काम करेगा? कोई काम नहीं रहेगा उसके पास। तो वो स्थिति क्या कहलाएगी? वो स्थिति कहलाएगी आपकी मौसमी बेरोजगारी की स्थिति। तो ग्रामीण बेरोजगारी के जो दो मुख्य रूप हैं वो है कौन-कौन से? एक है आपकी मौसमी बेरोजगारी और दूसरी है आपकी अदृश्य बेरोजगारी। इन दोनों को अपन ने समझ लिया। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके सामने, छिपी या अदृश्य बेरोजगारी का प्रमुख कारण आपसे पूछा गया है। चलिए तो फटाफट से देख लें कि हमारे देश में छिपी हुई बेरोजगारी या अदृश्य बेरोजगारी का प्रमुख कारण ग्रामीण जनसंख्या की कृषि पर अत्यधिक निर्भरता है। छिपी हुई बेरोजगारी या अदृश्य बेरोजगारी जो है अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र यानी कि कृषि क्षेत्र में पाई जाती है और हम सभी जानते हैं कि भारत की सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या जो है कृषि क्षेत्र पर ही रोजगार के लिए निर्भर है। तो इसका मुख्य कारण क्या है कि भारत की अधिक से अधिक ग्रामीण जनसंख्या का जो है कृषि पर अत्यधिक निर्भर होना ही छिपी हुई बेरोजगारी या अदृश्य बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि छिपी हुई बेरोजगारी किस प्रकार की बेरोजगारी का कारण है। तो छिपी या अदृश्य बेरोजगारी किसका प्रकार है, ये कमेंट आपने कर दिया होगा जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था। छिपी हुई या अदृश्य बेरोजगारी क्या होती है, ये बात भी आपको क्लियर हो गई होगी। तो बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है आपके सामने, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर जो है बहुत सोच समझ के देना। क्यों? क्योंकि इसमें आपसे पूछी गई है तारीख है, क्योंकि तारीखें जो है सभी को याद नहीं रहती हैं अपने बर्थडे के अलावा। बर्थडे की तारीख जो है सभी को याद रहती है, लेकिन बाकी तारीखें किसी को याद नहीं रहती कि किस दिन कब क्या हुआ था हमारे इतिहास में। ठीक है, तो चलिए आपको बतानी है इसमें कुछ तारीख है, कमेंट करके आपको बताना है। तो <coughs> क्वेश्चन क्या पूछा गया है? क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए निम्नलिखित कार्यक्रम किस वर्ष आरंभ किए गए। यहाँ पे कुछ सरकार द्वारा बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए कुछ कार्यक्रम जो है आपके सामने दिए गए हैं, जो कि सरकार द्वारा चलाए गए थे। अब आपको बताना है कि ये कार्यक्रम <coughs> ये चारों कार्यक्रम जो हैं कब कब शुरू किए गए थे। तो चलिए फटाफट से आप भी बताते जाएं, यहाँ पे भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो पहला कार्यक्रम जो आपसे पूछा गया है बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए, वो ये है कि जवाहर रोजगार योजना, जवाहर रोजगार योजना कब प्रारंभ करी गई थी? तो जवाहर रोजगार योजना जो है अप्रैल 1989 में, यानी कि अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में जवाहर रोजगार योजना बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए सरकार द्वारा चलाई गई थी। क्लियर हुई बात? चलिए दूसरी बात पे आते हैं। <coughs> दूसरा कार्यक्रम है शीघ्रगामी या कैश कार्यक्रम, जो कि बेरोजगारी की समस्या के समाधान के लिए सरकार द्वारा ही चलाया गया था। कब चलाया गया था? तो 1971 में, 1971 में शीघ्रगामी, शीघ्रगामी या क्रैश कार्यक्रम जो है शुरू किया गया था। उसके बाद देखें तीसरा कार्यक्रम जो है ग्रामीण रोजगार, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम, ये कब चालू हुआ था? <coughs> ये हुआ था आपका 1980 में, यानी कि 1980 में प्रारंभ किया गया था। उसके बाद आखिरी कार्यक्रम जो है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो आखिरी कार्यक्रम है, उसमें आप ये मत समझना कि इसके बाद जो है सरकार द्वारा बेरोजगारी को दूर करने के लिए कोई कार्यक्रम चलाया ही नहीं गया। कई कार्यक्रम चलाए गए, वर्तमान में भी कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो <coughs> इस क्वेश्चन का जो आखिरी है, जो आपसे पूछा गया है आखिरी कार्यक्रम कि ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम, ध्यान देना और ध्यान से पढ़ना इसको। यहाँ पे पूछा गया है ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम, ना कि ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम। ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम और ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम, इन दोनों में क्या है, अंतर है। ठीक है, तो क्या पूछा गया आपसे ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम कब चलाया गया था? कब चलाया गया था भाई? ये चलाया गया था 1983 में, यानी कि उन्नीस सौ तिरासी में ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी कार्यक्रम चलाया गया था। क्लियर हुई बात? चलिए तो बढ़ते हैं आगे। <coughs> अब है लघुत्तरीय प्रश्नों की शुरुआत अब अपन करते हैं। तो लघुत्तरीय प्रश्नों का आंसर जो है कितने शब्दों में देना होता है, कितनी लाइन में देना होता है? चार से छह लाइन में देना होता है, कम से कम तीन चार लाइन, ज्यादा से ज्यादा छह लाइन। ठीक है, तो शुरू करें। लघुत्तरीय प्रश्नों में पहला प्रश्न प्रश्न है आपके सामने कि छिपी हुई बेकारी या छिपी हुई बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं। अभी ये क्वेश्चन मैंने आपसे अति लघुत्तरीय प्रश्नों में पूछा था। अब आप बोलेंगे कि लघुत्तरीय प्रश्नों में मैम ने फिर से ये सवाल पूछ लिया, तो अति लघुत्तरीय में कितने शब्दों में देना है, कितनी लाइन में देना है, यानी कि 10-12 शब्द या फिर दो लाइन में देना है। अब इसी क्वेश्चन को अपन को लिखना है लघुत्तरीय प्रश्नों में, यानी कि वर्ड लिमिट भी ज्यादा हो गई है, ठीक है, अति लघुत्तरीय से ज्यादा हो गई है, ठीक है, क्योंकि ये लघुत्तरीय प्रश्न है। तो अब आपको लिखना है कम से कम चार लाइन तो आपको लिखनी पड़ेगी। छिपी हुई बेरोजगारी को और क्या-क्या कहा जाता है? छिपी हुई बेरोजगारी को जो है अदृश्य बेरोजगारी या प्रच्छन्न बेरोजगारी के नाम से हम जानते हैं, जो कि ग्रामीण बेरोजगारी का एक मुख्य प्रकार है। किस क्षेत्र में पाया जाता है? प्राथमिक क्षेत्र में पाया जाता है, यानी कृषि क्षेत्र में। तो काफी सारी बातें तो यही हो गई, ये बातें भी आप इसमें लिख सकते हैं। साथ ही साथ छिपी हुई बेकारी की सबसे पहले अपन जो है <coughs> एक डेफिनेशन लिखेंगे कि छिपी हुई बेरोजगारी क्या होती है। ठीक है, चलिए तो एक बार अपन देखते हैं कि प्रच्छन्न बेरोजगारी के अंतर्गत लोग नियोजित प्रतीत होते हैं। नियोजित प्रतीत होने से क्या मतलब है? यानी कि नियोजन यानी कि क्या होता है कि रोजगार में लगा होना, यानी कि व्यक्ति को नौकरी दी गई है, काम दिया गया है, ठीक है, एक ऐसा काम दिया गया है जिससे व्यक्ति पैसा कमा सकता है। तो अदृश्य बेरोजगारी में क्या होता है या छिपी हुई बेरोजगारी में क्या होता है कि व्यक्ति काम में नियोजित प्रतीत होता है। नियोजित प्रतीत यानी कि रोजगार में लगा हुआ दिखाई देता है। उनके पास भूखंड होता है, यानी कि उनके पास खुद की जमीन भी होती है जहां उन्हें काम मिलता है। ऐसा प्रायः कृषिगत काम में लगे परिजनों में होता है। तो ये स्थिति कहाँ होती है भाई? भूमि किस चीज में होगी? भूमि से रोजगार अगर मिल रहा है तो सीधी सी बात है कि वो अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र यानी कि कृषि क्षेत्र है। यहाँ पे कृषि क्षेत्र की बात हो रही है तो वो बात अपन लिख देंगे कि ऐसा प्रायः कृषि क्षेत्र में लगे परिजनों में होता है। ठीक है, यानी कि कृषि क्षेत्र में जो व्यक्ति कार्य कर रहे हैं उनके बीच जो है अदृश्य बेरोजगारी की समस्या हमें देखने को मिलती है। तो और अगली लाइन क्या लिख देंगे हम कि प्रच्छन्न बेरोजगारी की सीमांत उत्पादकता कितनी होती है? शून्य होती है। क्यों होती है? क्योंकि लोग दिख रहे हैं काम में लगे हुए, लेकिन उन्हें मन के मुताबिक जरूरत के हिसाब से उतना रोजगार नहीं मिल पा रहा है, ना ही उतना प्रोडक्शन हो रहा है। क्यों? क्योंकि <coughs> दस व्यक्ति उस काम में लगे हैं, जरूरत है सिर्फ दो व्यक्तियों की, यानी कि प्रोडक्शन तो उतना ही हो रहा है, ठीक है, चाहे दो व्यक्ति करें चाहे दस व्यक्ति करें। कायदे से अगर दस व्यक्ति काम कर रहे हैं तो प्रोडक्शन ज्यादा होना चाहिए, यानी कि उत्पादन ज्यादा होना चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा क्योंकि काम ही नहीं है करने को। तो प्रोडक्शन कितना हो रहा है, यानी कि सीमांत उत्पादकता कितनी है, शून्य है। क्लियर हुई बात? ये सारे पॉइंट जो हैं आप इसमें लिख सकते हैं। शुरू आप कर सकते हैं एक डेफिनेशन के द्वारा, एक परिभाषा के द्वारा कि छिपी हुई बेरोजगारी या प्रच्छन्न बेरोजगारी की स्थिति ये होती है, किस क्षेत्र में पाई जाती है वो लिख दें। उसके बाद लिख दें आप कि प्रच्छन्न बेरोजगारी के अंतर्गत जो है उसकी उत्पादकता जो है सीमांत उत्पादकता शून्य होती है, यानी कि प्रोडक्शन जीरो होता है। क्लियर हो गई बात? तो ऐसे आपकी चार पांच लाइन बन जाएंगी और आपका जो है लघुत्तरीय प्रश्न का उत्तर बन जाएगा। क्लियर हुई बात? चलिए तो बढ़े आगे। अब है क्वेश्चन नंबर टेन है आपके सामने, लघुत्तरीय प्रश्न ही है, जो कि है न्यून रोजगार की समस्या का वर्णन करें। आपको बताना है न्यून रोजगार क्या है, क्या समस्या है इसकी। चलिए, श्रम शक्ति जनसंख्या का ही प्रतिफल है। ये एक लाइन बहुत कुछ कह रही है। पहली लाइन जो है क्या कह रही है कि श्रम शक्ति, श्रम शक्ति जनसंख्या का ही फल है। तो ये लाइन क्या कह रही है, यानी कि इस लाइन का अर्थ ये है कि <coughs> भारत में श्रम शक्ति ज्यादा है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि भारत में जनसंख्या ज्यादा है। वर्तमान की बात करें तो भारत विश्व की जितने भी देश हैं उनमें जनसंख्या के मामले में प्रथम स्थान पर आ गया है। तो जहां जनसंख्या ज्यादा होगी जिस देश में, वहां श्रम शक्ति ज्यादा होगी, यानी कि काम करने वाले लोग ज्यादा होंगे। क्लियर हुई बात? तो पहली लाइन का मतलब आपको समझ में आया कि श्रम शक्ति जनसंख्या का ही फल है। क्लियर हुई बात? अब श्रम शक्ति में वृद्धि होने से भारत में बेरोजगारी बढ़ी, जनसंख्या बढ़ी। पहली बात, जनसंख्या बढ़ने से क्या बढ़ा? श्रम शक्ति बढ़ी। श्रम शक्ति बढ़ी तो बेरोजगारी बढ़ी, क्योंकि काम तो उतना ही है लेकिन लोग ज्यादा हैं। ठीक है, अब लोग ज्यादा हैं तो काम कहाँ से आएगा, कितने व्यक्तियों को रोजगार मिल पाएगा इतनी बड़ी जनसंख्या वाले देश में, और न्यून रोजगार की समस्या जटिल हो गई। क्लियर हुई बात? <coughs> तो न्यून रोजगार का कंसेप्ट कहाँ से निकल के आया? ओवरऑल जनसंख्या वृद्धि से। तो जनसंख्या वृद्धि से क्या हुआ? श्रम शक्ति में बढ़ोतरी हुई। श्रम शक्ति में वृद्धि होने से क्या हुआ? भारत में बेरोजगारी बढ़ी। अब भारत में बेरोजगारी बढ़ी यानी कि इसका क्या अर्थ है कि कम लोगों के पास रोजगार है। न्यून का अर्थ क्या होता है? न्यून का अर्थ क्या होता है? न्यून का अर्थ होता है कम। ठीक है, <coughs> तो जनसंख्या बढ़ी, जनसंख्या बढ़ने से श्रम शक्ति बढ़ी, श्रम शक्ति के बढ़ने से रोजगार की समस्या उत्पन्न हुई। जहां कम लोगों को रोजगार मिल रहा है तो वो स्थिति क्या है? न्यून रोजगार की समस्या है। तो संसाधन की कमी के कारण रोजगार के नए अवसर भी नहीं बन पाते हैं। अब संसाधन की कमी कैसे? भाई जनसंख्या बढ़ी, श्रम शक्ति बढ़ी, अब जनसंख्या बढ़ी तो संसाधन तो हमारे पास उतने ही हैं, जितने इस पृथ्वी पर संसाधन है उतने ही हैं, लेकिन अगर जनसंख्या बढ़ जाएगी तो क्या संसाधन ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे? बिल्कुल नहीं बढ़ेंगे। अब एक खेत में एक जगह में <coughs> जितना अनाज उगाया जाता है उतना ही अनाज उगेगा। ऐसा तो नहीं है कि किसी परिवार में मान लो अभी चार व्यक्ति हैं, कल जाके छह व्यक्ति हो जाएंगे तो उसके खेत में छह व्यक्तियों के लायक अनाज जो है उगने लगेगा। कल को जाके दस व्यक्ति हो जाएंगे उसके परिवार में तो दस व्यक्ति के बराबर अनाज उगने लगेगा। ऐसा तो नहीं होगा ना, नहीं होगा। पानी पृथ्वी पे जितना है उतना ही रहेगा, ठीक है, जगह पृथ्वी पे जितनी है उतनी ही रहेगी, भले ही लोग कितने ही बढ़ जाएं। तो लोगों के बढ़ने से क्या हो रहा है, यहाँ पे संसाधनों की कमी आ रही है, क्योंकि जितने लोग हैं उतने पर्याप्त संसाधन नहीं है। तो हमें रोक किस पे लगानी है? ओवरऑल अगर अपन सॉल्यूशन निकालें तो किस पे रोक लगानी है? जनसंख्या वृद्धि पर रोक लगानी है, क्योंकि इस समस्या की मूल जड़ क्या है? इस समस्या की मूल जड़ है जनसंख्या वृद्धि। क्लियर हुई बात? तो जनसंख्या वृद्धि बढ़ी, जनसंख्या वृद्धि के बढ़ने से श्रम शक्ति बढ़ी, श्रम शक्ति के बढ़ने से क्या बढ़ा? क्या बढ़ा? बेरोजगारी बढ़ी, यानी कि रोजगार कम हुआ। रोजगार कम होने की स्थिति को ही क्या कहेंगे? न्यून रोजगार कहेंगे। अब जनसंख्या वृद्धि के फलस्वरूप संसाधनों में कमी आई, संसाधनों में कमी के फलस्वरूप जो है क्या हुआ? कम रोजगार की स्थिति उत्पन्न हुई, यानी कि बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न हुई। तो उसे ही क्या कहा गया? उसे ही कहा गया न्यून रोजगार। क्लियर हुई बात? चलिए <coughs> तो न्यून रोजगार की समस्या जो है वो आपको समझ में आ गई होगी, उसका समाधान भी क्या है? जनसंख्या में कमी हो। ठीक है, क्लियर हुई बात? चलो तो बढ़ते हैं आगे। अगला लघुत्तरीय प्रश्न है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 11 है कि भारत में रोजगार प्राप्ति की समस्या का वर्णन करें। भारत में रोजगार प्राप्ति की समस्या के बारे में आपको बताना है। चलिए <coughs> तो देखें, भारत में रोजगार प्राप्ति की समस्या क्यों है। पहली बात अपन ने अभी पिछले क्वेश्चन में पढ़ा कि न्यून रोजगार किसे कहते हैं। तो न्यून रोजगार किसके कारण हुआ था? कम रोजगार यानी कि बेरोजगारी की स्थिति किसके कारण हुई थी? जनसंख्या वृद्धि के कारण। वही पहला कारण जो है हमने यहाँ पे बता दिया कि जनसंख्या वृद्धि की समस्या जो है वही सबसे बड़ी समस्या है बेरोजगारी की। तो जनसंख्या वृद्धि किस तरीके से इसमें बेरोजगारी को बढ़ाती है, इसको देख लेते हैं। तो <coughs> भारत में जनसंख्या वृद्धि की दर 2.1 प्रतिशत प्रति वर्ष है, यानी कि 2.1 प्रतिशत जो है हर साल भारत में जनसंख्या बढ़ रही है। तीव्र गति से बढ़ती हुई जनसंख्या जो है बेरोजगारी का सबसे बड़ा कारण है। उस अनुपात में रोजगार के अवसरों में वृद्धि नहीं होती, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, भारत में बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न होती है। लघु एवं कुटीर उद्योगों की कमी। दूसरी बात यहाँ पे क्या कही जा रही है, दूसरी बात कही जा रही है लघु एवं कुटीर उद्योगों की कमी। किस तरीके से अब <coughs> डेली टेक्नोलॉजी के चलते आधुनिक युग में यानी कि मॉडर्न एरा में जो है मशीनी युग है, तो रोज नए नए उद्योग पैदा हो रहे हैं, रोज नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है। तो अब टेक्नोलॉजी के आने से, उद्योगों के खड़े होने से, उद्योगों में मशीनों के काम करने से जो है, जो हमारे लघु उद्योग, कुटीर उद्योग हैं, उनकी संख्या कम होती जा रही है। क्यों होती जा रही है? लघु उद्योग या कुटीर उद्योगों में जो है जो व्यक्ति काम करते थे, अब उनका स्थान बड़े उद्योग और मशीनों ने ले लिया। यानी कि जहां <coughs> कई सारे व्यक्ति मिलके एक चीज को बनाते थे, अब वहां उसके जस्ट अपोजिट सोचना कि पहले क्या बात बोली मैंने कि कई सारे व्यक्ति मिलके एक चीज को बनाते थे, अब एक मशीन कई सारी चीजों को बना रही है। अब जब एक मशीन कई सारे लोगों का स्थान लेगी तो बेरोजगारी तो होगी ही, क्योंकि वो मशीन अकेले कम समय में काफी सारे प्रोडक्ट बना के दे रही है। मान लो कि एक मशीन एक घंटे में सौ प्रोडक्ट बना के दे रही है, मान लो कि एक मशीन एक घंटे में सौ पेन बना के दे रही है, ठीक है, वहीं पे सौ व्यक्ति काम करते थे, तब वो सौ व्यक्ति मिलके जो है <clears throat> एक एक व्यक्ति मान लो एक एक पेन बना पाता था एक घंटे में। क्लियर हुई बात? तो लघु उद्योग और कुटीर उद्योग में औद्योगिकीकरण के कारण जो है कमी आई है, तो लोगों का रोजगार छिना है। क्लियर हुई बात? चलिए <clears throat> तीसरे कारण पर बढ़े, दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति। अब दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति जो है बेरोजगारी को बढ़ाने में कैसे सहायक है? वो इस तरीके से है कि रोजगार उन्मुख शिक्षा नहीं है, दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली है। विद्यार्थियों को ऐसी शिक्षा दी जाए कि वो भविष्य में उसी शिक्षा के माध्यम से अपना स्वयं का रोजगार जो है खोल पाएं और खुद की बेरोजगारी की समस्या का समाधान निकाल पाएं। तो यहाँ की शिक्षा पद्धति व्यवसाय प्रधान या व्यवहारिक होने के बजाय सिद्धांत प्रधान है, यानी कि प्रिंसिपल पर शिक्षा पद्धति काम करती है, ना कि एक व्यवहारिक रूप से काम करती है। अपन बात करें कि व्यवसाय प्रधान या व्यवहारिक होने के बजाय जो है शिक्षा पद्धति कैसी है, शिक्षा पद्धति जो है सिद्धांत प्रधान है, प्रिंसिपल्स पे काम करती है, ना कि उस विषय पे काम करती है कि जहां पे लोगों को वास्तविक रूप में रियलिटी में रोजगार मिल पाए, तो जिसके कारण बेरोजगारी दिनों दिन बढ़ती जा रही है। क्लियर हुई बात? अब देखें <coughs> चौथा कारण देखें तो अशिक्षित एवं अकुशल श्रमिक, यानी कि अधिकांश भारतीय श्रमिक अशिक्षित एवं अकुशल एवं अप्रशिक्षित हैं, अप्रशिक्षित हैं, जिसके कारण उन्हें बेरोजगार आने में कठिनाई होती है, यानी कि बेरोज रोजगार मिलने में उन्हें कठिनाई होती है और बेरोजगारी में जो है वृद्धि होती है। क्लियर हुई बात? तो ये चार बातें देखी, कौन कौन सी? एक देखी कि जनसंख्या में वृद्धि, दूसरी बात हमने कौन सी देखी? दूसरी बात हमने देखी कि दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति, एक हमने देखा अशिक्षित एवं अकुशल श्रमिक, और उसके पहले एक और पॉइंट क्या देखा था, लघु उद्योग और कुटीर उद्योगों में कमी आई। तो ये जो चार पॉइंट है वो बेरोजगारी बढ़ाने में जो है सहायक है, जिसके कारण बेरोजगारी बढ़ रही है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने लघुत्तरीय प्रश्न में कि शिक्षा को पेशेवर बनाने से आप क्या समझते हैं, यानी कि शिक्षा को व्यावसायिक बनाया जाए, शिक्षा को व्यावसायिक बनाया जाएगा तो क्या होगा? अगर शिक्षा को व्यावसायिक बनाया जाएगा यानी कि शिक्षा पद्धति में सुधार किया जा रहा है, शिक्षा को व्यावसायिक या पेशेवर बनाने से लोगों को रोजगार मिलेगा। क्लियर हुई बात? तो कंसेप्ट समझ में आ गया इस क्वेश्चन का कि क्वेश्चन की डिमांड क्या है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, देखो <coughs> अपना जो सब्जेक्ट है social science, ठीक है, रटने वाला सब्जेक्ट बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। बहुत से बच्चे बोलते हैं कि social science में जो है दिक्कत आती है, चीज़ें याद नहीं होती हैं, हिस्ट्री की बात करें तो तारीखें याद नहीं होती हैं, इकोनॉमिक्स में समझ में नहीं आता है, पॉलिटी के शब्द समझ में नहीं आते हैं। तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। यहाँ बोलो कि ज्योग्राफी जो है इतनी सारी चीज़ें हैं, कहाँ कहाँ कौन सी चीज़ें हैं, याद रखना बहुत मुश्किल होता है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि सामाजिक विज्ञान यानी कि social science जो है रट्टा मार विषय है ही नहीं, ये विषय है समझने का, ठीक है। आपके आसपास क्या चीजें चल रही हैं, आपके आसपास क्या राजनीतिक गतिविधियां चल रही हैं, उन पर ध्यान दो, ठीक है। दूसरी बात, क्या भारत देश की अर्थव्यवस्था चल रही है, कौन सी चीज कहाँ पैदा होती है, कहाँ से आती है, कैसे क्या-क्या होता है, कैसे बैंकों में काम होता है, <clears throat> ये सारी चीजें जो हैं आपके आसपास की ही चीजें हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करें इतिहास की। इतिहास जो है थोड़ा बहुत याद रखने की चीज़ें हैं, तारीखें याद रखनी पड़ती हैं, लेकिन अगर आप उसको एक इंटरेस्टिंग वे में कहानी के रूप में याद रखें तो वो भी बात आपको याद रह जाएगी। अब बात करें हम भूगोल की, यानी कि ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी में क्या होता है भाई, आप इमेजिन करो, कहीं भी आप पढ़ रहे हो, कुछ भी आप पढ़ रहे हो तो आप इमेजिन करो कि अच्छा ये चीज़ वहाँ है तो कैसी होगी, उसको पिक्चर के फॉर्म में देखो तो आपको चीज़ें बहुत आसानी से याद होंगी। क्लियर हुई बात कि सामाजिक विज्ञान को कैसे समझा जाता है, कैसे पढ़ा जाता है, याद रखने या रट्टा मार विषय है ही नहीं। तो शिक्षा को पेशेवर बनाने से आप क्या समझते हैं, इसी विषय में मैंने आपको ये चीज़ बताई कि आपको कैसे पढ़ना है। तो सबसे पहले आप क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें कि क्वेश्चन कह क्या रहा है। अगर आपको आंसर नहीं भी आता है तो अगर आप क्वेश्चन को समझ चुके हैं, ठीक है, तो आप खुद ही उस आंसर को जो है खुद के फॉर्मेट में एक बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं, खुद के शब्दों में बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। क्लियर हुई बात? तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। <coughs> शिक्षा को पेशेवर बनाने से आप क्या समझते हैं? भारत में शिक्षा को पेशेवर बनाने की आवश्यकता है जिससे लोगों में कार्यकुशलता, लोगों में कार्यकुशलता और क्षमता में वृद्धि होती है। स्वरोजगार से बेकारी की समस्या का बहुत कुछ हल संभव हो सकेगा। पेशेवर बनाना या व्यावसायिक बनाना शिक्षा को क्या कहलाता है? वो ये कहलाता है कि ऐसी शिक्षा लाई जाए, ऐसी शिक्षा पद्धति लाई जाए जो सिर्फ सिद्धांत पर आधारित ना हो, जो सिर्फ प्रिंसिपल पर बेस ना बेस्ड ना हो, किस पे आधारित हो? व्यवसायिक प्रधान हो, व्यवहारिक प्रधान हो, यानी कि व्यक्ति के व्यवहारिक जीवन में वो शिक्षा काम में आए, जिसके जरिए व्यक्ति अपना खुद का व्यवसाय के माध्यम से खुद का रोजगार खोल पाए, तो बेरोजगारी की समस्या का समाधान होगा। तो भारत में शिक्षा को पेशेवर बनाने की आवश्यकता है जिससे लोगों में कार्यकुशलता और क्षमता में वृद्धि होती है। स्वरोजगार से बेकारी की समस्या का बहुत कुछ हल संभव हो सकेगा। यानी कि जब व्यक्ति शिक्षा के माध्यम से खुद का व्यवसाय चालू करेगा तो उसका खुद का रोजगार होगा, खुद का रोजगार होगा तो बेरोजगारी की समस्या जो है कुछ हद तक जो है आ, क्या हो पाएगी, हल हो पाएगी। क्लियर हुई बात? चलिए तो बढ़े आगे। <coughs> लघुत्तरीय प्रश्नों में अगला प्रश्न है आपके सामने कि बिहार में ग्रामीण बेकारी के समाधान के लिए कुछ उपाय बताएं। आपको बताना है कि आपके राज्य बिहार में ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या जो है उसको आप कैसे हल कर सकते हैं। बिहार में ग्रामीण बेकारी या ग्रामीण बेरोजगारी के समाधान आपको बताना है, तो फटाफट से कमेंट करके बताइए कि आप अपने राज्य में <coughs> आप अपने बिहार राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों में जो बेकारी विद्यमान है उस बेरोजगारी को आप कैसे दूर कर सकते हैं। फटाफट से सारे स्टूडेंट एक एक कमेंट करके बताएंगे, एक एक पॉइंट बताना है आपको, जल्दी एक एक लाइन में आप जो है फटाफट से सारे के सारे कमेंट करके बता दें कि आप अपने राज्य में ग्रामीण बेरोजगारी को दूर करने के लिए क्या उपाय कर सकते हैं, किस तरीके के उपाय अपनाए जाने चाहिए जिससे कि बिहार राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी की समस्या का समाधान निकाला जा सके। जल्दी से कमेंट करके बताइए, तब तक हम यहाँ पे अपना आंसर देखते हैं। <coughs> तो बिहार में ग्रामीण बेकारी के समाधान के लिए कुछ उपाय दिए गए हैं, जिसमें पहला है कृषि का विकास। कृषि का विकास, तो कृषि का विकास कैसे किया जा सकता है? बिहार की कृषि व्यवस्था बहुत उन्नतशील हो सकती है। कैसे हो सकती है? पर अविकसित होने के कारण यहाँ मौसमी और छिपी हुई बेरोजगारी मिलती है। यानी कि अविकसित होने से क्या अर्थ है? बिहार की कृषि विकसित अवस्था में क्यों नहीं है? क्योंकि वहां पे सिंचाई सुविधाओं का अभाव है, ठीक है। कृषि में उपयोग में लाई जाने वाली मशीनों या यंत्रों का अभाव है। यानी कि कृषि से संबंधित जितने भी संसाधन हैं अगर वो जुटाए जाएं तो कृषि क्षेत्र में सुधार के माध्यम से ग्रामीण बेरोजगारी को कम किया जा सकता है, ठीक है। क्या बात हुई है यहाँ पे कि बिहार की कृषि व्यवस्था बहुत उन्नतशील हो सकती है, क्योंकि बिहार राज्य जो है कृषि प्रधान राज्य है, पर अविकसित होने के कारण, किसके अविकसित होने के कारण? कृषि व्यवस्था के अविकसित होने के कारण जो है मौसमी और छिपी हुई बेरोजगारी मिलती है। ग्रामीण ग्रामीण बेरोजगारी के <coughs> जो दो प्रकार हैं वो कौन-कौन से हैं? मौसमी बेरोजगारी और छिपी हुई बेरोजगारी, ठीक है। तो मौसमी और छिपी हुई बेरोजगारी को कैसे दूर किया जा सकता है? कृषि क्षेत्र में सुधार करके किया जा सकता है, कृषि क्षेत्र को विकसित करके किया जा सकता है। अतः कृषि का उचित एवं समुचित विकास होना जरूरी है। वहीं सिंचाई का साधन एवं वैज्ञानिक कृषि को प्रोत्साहन अगर दिया जाए तो इस समस्या का समाधान निकाला जा सकता है। यानी कि बिहार राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों की कृषि व्यवस्था में सुधार लाके मौसमी और छिपी बेरोजगारी यानी कि ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या का समाधान निकाला जा सकता है। क्लियर हुई बात? एक समाधान तो हो गया। चलते हैं दूसरे समाधान की तरफ। अब लघु उद्योग और कुटीर उद्योगों की स्थापना कहाँ की जाती है? आमतौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में की जाती है। तो <clears throat> ग्राम उद्योगों के विकास जैसे कुटीर एवं लघु उद्योगों की स्थापना। ग्राम उद्योग कौन-कौन से होते हैं? जो लघु उद्योग और कुटीर उद्योग हैं। तो इन लघु उद्योग और कुटीर उद्योगों का अगर विकास किया जाए तो क्या हो सकता है? बिहार राज्य में ग्रामीण क्षेत्र में फैली बेरोजगारी का समाधान निकाला जा सकता है। अब देखें कि बिहार राज्य जो है सब्जी एवं फल उत्पादन में एक अग्रणी राज्य है। यानी कि बिहार में <coughs> सब्जी का उत्पादन और फलों का उत्पादन बड़ी मात्रा में होता है। अब सब्जी और फल से संबंधित अगर कुछ उद्योग चालू किए जाएं, फलों से संबंधित उद्योग कैसे? जैसे कि प्रोसेस्ड फ्रूट्स को लेके कुछ प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, जैसे कि फलों का रस तैयार किया जाता है, उनको प्रोसेस्ड करके उनकी पैकेजिंग करके उनको काफ़ी समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है, वो एक उद्योग लगाया जाए। फ्रूट से जैम बनता है, जेली बनती है, फ्रूट जैम बनते हैं, स्क्वैश बनता है, ये सारे प्रोसेस्ड प्रोडक्ट होते हैं।
प्रोसेस्ड प्रोडक्ट या प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थ कौन से होते हैं जिनको लंबे समय तक सुरक्षित रखा जाए। तो जहां बिहार राज्य में सब्जी और फलों का उत्पादन ज़्यादा मात्रा में होता है तो उन्हीं सब्जी और फलों का उपयोग करके कुछ उद्योग चलाए जाएं, यानी कि प्रोसेस्ड फूड यानी कि प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों से संबंधित कुछ उद्योग चलाए जाएं, तो वहां पे बिहार राज्य में उद्योगों के माध्यम से भी, यानी कि ग्राम उद्योग जो होते हैं, लघु उद्योग और कुटीर उद्योग, इनके माध्यम से भी, इनके इनको विकसित करने के माध्यम से भी जो है बिहार राज्य की ग्रामीण बेकारी की समस्या का समाधान निकाला जा सकता है। क्लियर हुई बात? <coughs> तो हमने क्या क्या देखे कि बिहार राज्य में ग्रामीण बेकारी की समस्या के समाधान के दो उपाय हमने देखे। ये बात क्लियर हुई, ये दो बातें आप सभी को क्लियर हो गई। चलिए तो बढ़ते हैं अब हम कहाँ, दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की तरफ। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर जो है आपको कितने लाइन में देना है, इनका उत्तर जो है आपको कम से कम आठ और ज्यादा से ज्यादा आपको दस लाइन में देना है, यानी कि आठ से दस लाइंस में जो है आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर देना होता है। क्लियर हुई बात? <coughs> तो आज के इस most important questions की सीरीज में क्वेश्चन नंबर 14 है आपके सामने, जिसमें दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का पहला प्रश्न है, भारत में शिक्षित बेरोजगारी के कारणों का वर्णन करें। शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है, जल्दी से कमेंट करके बताएं उसके कारण। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत में शिक्षित बेरोजगारी के कारण बताइए। एक पार्ट है ये क्वेश्चन का, दूसरा पार्ट क्या है, एक पार्ट क्या हो गया, शिक्षित बेरोजगारी के कारण। <coughs> दूसरा पार्ट है इस समस्या का निराकरण कैसे किया जा सकता है, यानी कि कारण और निराकरण। शिक्षित बेरोजगारी की समस्या के कारण क्या हैं और उसका समाधान कैसे किया जा सकता है, ये दो बातें आपको बतानी है। दो पार्ट में दीर्घोत्तरीय प्रश्न पूछा गया है। उसके पहले, उसके पहले जो है आपको कमेंट करके बताना है कि शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है। जल्दी से शिक्षित बेरोजगारी की एक सुंदर सी परिभाषा, एक बहुत ही अच्छी डेफिनेशन जो है आप कमेंट करके बता दें। उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि शिक्षित बेरोजगारी के कारण क्या है और शिक्षित बेरोजगारी का निराकरण कैसे किया जा सकता है। क्लियर हुई ये बात? चलिए, तो दो पार्ट में ये क्वेश्चन है। <coughs> अब चलो, इस क्वेश्चन के जरिए एक चीज बहुत अच्छी सीखने को मिलती है। जैसे कि मैंने आपको कमेंट करके बोला कि शिक्षित बेरोजगारी जो है आप जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। तो अब जब आप सिर्फ शिक्षित बेरोजगारी की परिभाषा लिखते हैं तो ये क्या हुआ, आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न हुआ, यानी कि इसका उत्तर जो है आप दो लाइन में लिख देंगे। उसके बाद हमने देखा कि ये जो दीर्घोत्तरीय प्रश्न है वो दो पार्ट में पूछा गया है। पहला पार्ट क्या है कि भारत में शिक्षित बेरोजगारी के कारणों का वर्णन करें, ठीक है। तो अगर सिर्फ इतना पूछा जाता तो आप कारण बता देते तो वो लघुत्तरीय प्रश्न हो जाता। उसके बाद अगर आपसे सिर्फ ये पूछा जाता कि शिक्षित बेरोजगारी की समस्या का निरा <coughs> सॉरी निराकरण बताएं या समाधान बताएं, अगर सिर्फ ये पूछा जाता तो एक लघुत्तरीय प्रश्न ये बन गया। अब आपसे ओवरऑल पूछा जा रहा है, मिला के पूछा जा रहा है कि भारत में शिक्षित बेरोजगारी के कारण और उसके समाधान बताइए, तो ये बन गया आपका क्या, दीर्घोत्तरीय प्रश्न। यानी कि यहाँ से आपको क्या सीखने को मिलता है कि अगर आपका शिक्षित बेरोजगारी से संबंधित कंसेप्ट क्लियर है, यानी कि किसी भी किसी भी टॉपिक से संबंधित आपका कंसेप्ट क्लियर है, तो चाहे वो क्वेश्चन, ठीक है, उस कंसेप्ट से रिलेटेड चाहे आपसे अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछा जाए, लघुत्तरीय प्रश्न पूछा जाए या दीर्घोत्तरीय प्रश्न पूछा जाए, वो आपसे बनेगा। क्लियर हुई बात? आप उसको उस क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से फॉर्मेट कर सकते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई कि क्वेश्चन कुछ भी पूछा जाए, क्या क्लियर रखना है दिमाग में, क्लियर रखना है आपको, कंसेप्ट क्लियर रखना है। क्लियर हुई बात? चलिए, तो शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है ये कमेंट करके बता दीजिए फटाफट से, ठीक है। अब हम देखते हैं भारत में शिक्षित बेरोजगारी के कारणों को देखते हैं। <coughs> अब यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, ठीक है। शिक्षा प्राप्त व्यक्ति को रोजगार नहीं मिलता तब उसे शिक्षित बेरोजगारी कहते हैं। ये हो गई हमारी डेफिनेशन। सबसे पहले तो हमें यही बता देना है कि शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है। तो फटाफट से जल्दी से आप शिक्षित बेरोजगारी की डेफिनेशन कमेंट करके बताइए, फिर देखते हैं आगे का। तो शिक्षित बेरोजगारी की क्या डेफिनेशन है? शिक्षा प्राप्त व्यक्ति को रोजगार नहीं मिलता तब उसे क्या कहा जाता है? तब उसे कहा जाता है शिक्षित बेरोजगार कहा जाता है। यानी कि व्यक्ति शिक्षित है, योग्यताधारी है, एजुकेटेड है, लेकिन उसके पास रोजगार नहीं है, तब उस व्यक्ति को क्या कहा जाएगा? शिक्षित बेरोजगार कहा जाएगा। तो इस प्रकार की बेरोजगारी मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? शहरों में पाई जाती है। आपसे मैंने most important questions की जब अपन ने ये सेशन जो स्टार्ट किया था तभी आपसे पूछा था कि शहरी बेरोजगारी के प्रकार बताइए। तो फटाफट से एक बार फिर से मैं आपसे पूछ रही हूँ कि शहरी बेरोजगारी के प्रकार कौन-कौन से हैं। एक प्रकार शिक्षित बेरोजगारी है, ठीक है। <coughs> शहरी बेरोजगारी के प्रकार पूछ रही हूँ। एक प्रकार कौन सा हो गया आपका? शिक्षित बेरोजगारी। दो अन्य प्रकार आपको कमेंट करके बताने हैं। तो शिक्षित बेरोजगारी क्या स्थिति होती है कि जब व्यक्ति शिक्षित होते हुए भी उसके पास रोजगार नहीं होता तो शिक्षित बेरोजगारी की स्थिति जो है उत्पन्न होती है। और इस प्रकार की बेरोजगारी मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? इस प्रकार की बेरोजगारी मुख्यतः शहरों में पाई जाती है, ठीक है। तथा युवा वर्ग के व्यक्ति इसके शिकार हैं। बिल्कुल युवा वर्ग शिक्षित है लेकिन उसको रोजगार नहीं मिल रहा है, तो भारत के युवा वर्ग जो है <coughs> युवा वर्ग के व्यक्ति जो हैं किसके शिकार हैं? शिक्षित बेरोजगारी के शिकार हैं। अब इसका मुख्य कारण क्या है? ठीक है, अब आते हैं हम इस क्वेश्चन के पहले पार्ट की तरफ। पहले हमने डेफिनेशन लिख ली कि शिक्षित बेरोजगारी कहाँ होती है, क्या होती है और कहाँ पाई जाती है। क्लियर हुई बात? अब हम पढ़ते हैं इसके पहले पार्ट की तरफ। तो पहला पार्ट है कि शिक्षित बेरोजगारी के कारण बताना है, तो इसका मुख्य कारण है, क्या है इसका मुख्य कारण? चलिए <coughs> तो कारण है शिक्षा प्रणाली रोजगार उन्मुख नहीं है, यानी कि भारत की शिक्षा प्रणाली जो है रोजगार की तरफ अग्रसर नहीं है। व्यावसायिक शिक्षा नहीं दी जाती है कि व्यक्ति शिक्षा के माध्यम से खुद का रोजगार शुरू कर पाए। तो भारत की शिक्षा पद्धति जो है दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति है, यानी कि रोजगार उन्मुख नहीं है। क्लियर हुई बात? दूसरा, दूसरा क्या है? दूसरा, दूसरा कारण क्या है कि जनसंख्या में तेजी से वृद्धि। बिल्कुल, जनसंख्या में वृद्धि तो हर समस्या का, मतलब हर एक समस्या की जड़ है। क्लियर हुई बात? तो जनसंख्या में तेजी से वृद्धि, क्या जनसंख्या में तेजी से वृद्धि के कारण मैट्रिक, स्नातक और स्नातकोत्तरों की संख्या में तेजी से वृद्धि हो रही है। अब जनसंख्या में वृद्धि होगी तो लोग बढ़ रहे हैं, लोग बढ़ रहे हैं, लेकिन लोग पढ़ तो रहे हैं, शिक्षित तो हो रहे हैं। तो चाहे व्यक्ति मैट्रिक पास हो, चाहे स्नातक पास हो, चाहे स्नातकोत्तर पास हो, उनकी संख्या में वृद्धि होती जा रही है, तो शिक्षित बेरोजगारों की संख्या में वृद्धि होती जा रही है। रोजगार की समुचित व्यवस्था ना होना, यानी कि जो व्यक्ति शिक्षित है उसके लिए पर्याप्त रोजगार की व्यवस्था ना होना, क्या कारण है? शिक्षित बेरोजगारी का कारण है। तीन कारण अपन ने देखे शिक्षित बेरोजगारी के। <coughs> अब हम देखेंगे निराकरण, निराकरण या समाधान। निराकरण को और क्या कहा जाता है? समाधान कहा जाता है। हमने क्या क्या देख लिया? हमने देख लिया कि शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है, शिक्षित बेरोजगारी के कारण क्या है। साथ ही साथ अब हम देख रहे हैं कि जो कारण हैं उनका निराकरण कैसे किया जाए, यानी कि शिक्षित बेरोजगारी के समाधान क्या हो सकते हैं। पहला समाधान, ठीक है, <coughs> शिक्षा प्रणाली में सुधार किया जाए, यानी कि ऐसी शिक्षा लाई जाए और शिक्षा प्रणाली को इस तरीके से बनाया जाए कि वो शिक्षा प्रणाली रोजगार उन्मुख हो, लोगों को रोजगार देने में सहायक हो। क्लियर हुई बात कि वर्तमान शिक्षा प्रणाली को रोजगारोन्मुखी बनाने की आवश्यकता है ताकि लोग अपने पैरों पर खड़े हो सकें, ना सिर्फ शिक्षित होकर बैठ पाएं। शिक्षित होना अच्छी बात है, लेकिन शिक्षा के जरिए आपको रोजगार भी मिले, ऐसी शिक्षा प्रणाली की आवश्यकता हमारे देश में है। क्लियर हुई बात? श्रम शक्ति का नियोजन, ठीक है, नियोजन शब्द का अर्थ मैं कई बार आपको बता चुकी हूँ, एक बार फिर से बताती हूँ। नियोजन यानी कि <coughs> लोगों को काम में लगाना, लोगों को रोजगार देना, लोगों को नियुक्ति करना, लोगों को नौकरी देना, क्या कहलाता है? नियोजन कहलाता है। तो श्रम शक्ति का नियोजन कैसे? कि शिक्षित व्यक्ति एक श्रम है, शिक्षित व्यक्ति एक श्रम है जिसका नियोजन आवश्यक है।
अगर कोई व्यक्ति शिक्षित है तो वो अच्छे से काम कर सकता है, वो खुद एक श्रम है, ठीक है, जिसका नियोजन आवश्यक है, यानी कि जिसको काम पे लगाना आवश्यक है। व्यक्तियों के नियोजन के लिए, व्यक्तियों के नियोजन के लिए उपयुक्त बाजार की व्यवस्था भी होनी चाहिए। अब भाई शिक्षित व्यक्ति को अगर रोजगार देना है तो रोजगार के साधन भी तो हो, ऐसा मार्केट भी तो हो, ऐसा बाजार भी तो हो जहां शिक्षित व्यक्ति को दिखे कि हाँ मैं इधर पे काम कर सकता हूँ। क्लियर हुई बात? दो जो है अपन ने समाधान देखे। तीसरी बात करें, तीसरा समाधान देखें तो तीसरा समाधान है दृष्टिकोण में बदलाव। दृष्टिकोण में बदलाव कैसे लाया जाए? तो शिक्षित वर्ग की दृष्टि में बदलाव लाना आवश्यक है। कैसे? <coughs> शिक्षित वर्ग की दृष्टि में बदलाव लाना आवश्यक है। उन्हें आवश्यकता पड़ने पर शारीरिक श्रम भी करना पड़ सकता है, इसे करने में हिचकना नहीं है। यानी कि जो व्यक्ति शिक्षित है उसके दृष्टिकोण में इस तरीके का बदलाव लाया जाए कि वो ये भी सोचे, दूसरी तरफ भी ध्यान दे कि अगर शिक्षित होने के बाद मुझे अपनी योग्यता के अनुसार काम नहीं मिलता है, अगर अपनी योग्यता के अनुसार काम नहीं मिलता है तब भी मैं कोई दूसरा काम करके रोजगार हासिल कर पाऊँ, मैं खुद के लिए, खुद के जीवन यापन के लिए, अपने परिवार के लिए पैसे कमा पाऊँ। तो हर एक शिक्षित व्यक्ति को मेंटली प्रिपेयर होना है कि जैसी सिचुएशन आएगी मैं वैसा काम करने के लिए तैयार होऊंगा और इस बात से झिझक नहीं होना चाहिए कि मैं पढ़ा लिखा हूँ लेकिन मैं ये काम नहीं करूँगा। क्योंकि अधिकतर समस्या कहाँ नज़र आती है, क्योंकि बेरोजगारी की परिभाषा ही क्या कहती है, बेरोजगारी की परिभाषा ही ये है कि व्यक्ति <coughs> व्यक्ति को अपनी योग्यता के अनुसार काम ना मिलना और वर्तमान कीमत दर जो है उस दर पर भी काम ना मिलना क्या स्थिति कहलाती है, बेरोजगारी की स्थिति कहलाती है। अब भी अपनी योग्यता अनुसार यानी कि अपने मन के मुताबिक काम का मिलना, अब नहीं मिल रहा है तो वो व्यक्ति कोई दूसरा काम कर नहीं रहा, दूसरा काम नहीं कर रहा तो क्या हो रही है, बेरोजगारी। अब हम बात कर रहे हैं किस चीज़ की, शिक्षित बेरोजगारी की। अब अगर व्यक्ति शिक्षित है लेकिन शिक्षा के मुताबिक, अपनी योग्यता के मुताबिक उसको काम नहीं मिल रहा है, अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग काम नहीं मिल रहा है, तो वो स्थिति क्या है, शिक्षित बेरोजगारी की। लेकिन अगर व्यक्ति अपनी सोच में बदलाव लाए, अपनी दृष्टिकोण में बदलाव लेके आए कि काम कोई भी हो लेकिन काम काम होता है, उस काम को करने में हमें हिचकना नहीं है, हमें झिझक नहीं करनी है कि मैं पढ़ा लिखा हूँ, मेरे पास ये योग्यता है तो मैं सिर्फ यही काम करूँगा, उसके अलावा मैं कोई काम नहीं करूँगा, चाहे मैं बैठा रहूँ। तो क्या होगा इससे, उस व्यक्ति को रोजगार नहीं मिलेगा। रोजगार ना मिलने के कारण कई सारी हजारों और समस्याएं पैदा होंगी। तो हर एक व्यक्ति के दृष्टिकोण में बदलाव लाना आवश्यक है। तो दृष्टिकोण में बदलाव लाके भी शिक्षित वर्ग की बेरोजगारी की समस्या का समाधान किया जा सकता है। क्लियर हुई बात? चलिए तो बढ़े आगे।
अगला क्वेश्चन है अपने सामने, आज का आखिरी सवाल है, दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर 15 है और दीर्घोत्तरीय प्रश्न में दूसरा प्रश्न है आपके सामने कि बिहार में ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या के प्रमुख कारण क्या हैं। इसमें पूछा गया है आपसे बिहार में ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या के प्रमुख कारण क्या हैं, आप इसे कैसे दूर करेंगे। बिहार में ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या के कारण बताने हैं, अब इनका समाधान बताना है। पिछले क्वेश्चन में क्या पढ़ा था? शिक्षित बेरोजगारी के कारण और उनके समाधान पढ़े थे। इस क्वेश्चन में क्या पढ़ना है? ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे? ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि बिहार में ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या के प्रमुख कारण क्या हैं, आप इन्हें कैसे दूर करेंगे। तो चलिए फटाफट से जो है आप सभी बच्चे, आप सभी स्टूडेंट्स एक एक कमेंट करके बता दें ग्रामीण बेरोजगारी का कारण, बिहार राज्य में ग्रामीण बेरोजगारी क्यों है। कई बार मैं आपको बता चुकी हूँ, आपको पूरा आंसर नहीं लिखना है कि आप समझो दीर्घोत्तरीय प्रश्न में आपसे पूछ रही हूँ, कमेंट में आप दीर्घोत्तरीय प्रश्न लिखें, बिल्कुल नहीं। आप जो है सब सारे स्टूडेंट एक एक कारण जो है आप बता दें, सिर्फ एक लाइन में, एक लाइन जो है चार पांच शब्दों में आप जल्दी से फटाफट से बता दें कि बिहार में ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या के प्रमुख कारण क्या है और इनके समाधान के उपाय भी आपको जल्दी से फटाफट से कमेंट करके बताने हैं। जब तक आप कमेंट करते हैं तब तक हम यहाँ पे फटाफट से अपना आंसर फॉर्मेट कर लेते हैं, ठीक है। <coughs> तो सबसे पहले हमें क्या लिखना है? सबसे पहले हमें लिखना है कि बिहार में ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या जटिल है, इसके निम्नलिखित कारण है। क्या-क्या कारण है? पहला कारण क्या है? पहला कारण क्या है? कृषि का पिछड़ापन। क्यों? क्योंकि बात क्या हो रही है, क्वेश्चन की डिमांड क्या है? ग्रामीण बेरोजगारी। ग्रामीण बेरोजगारी यानी कि कृषि, ठीक है। कौन सा क्षेत्र आएगा? अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र आएगा, यानी कि कृषि क्षेत्र आएगा। तो कृषि का पिछड़ापन जो है ग्रामीण समस्या का कारण है, ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या का कारण है। अब कृषि का पिछड़ापन किस तरीके से ग्रामीण बेरोजगारी की समस्या का कारण है वो देख लेते हैं। तो समुचित जल प्रबंधन, समुचित जल प्रबंधन तथा शक्ति परिवहन और विपणन से चारण के अभाव में कृषि का आधुनिकीकरण एवं व्यवसायीकरण नहीं हो सका। क्या क्या? <coughs> समुचित जल प्रबंधन यानी कि सिंचाई व्यवस्था का ना होना, अच्छी सिंचाई व्यवस्था का ना होना। समुचित जल प्रबंधन क्या है? सिंचाई व्यवस्था, सिंचाई व्यवस्था का ना होना, ठीक है, परिवहन और विपणन यानी कि परिवहन के साधनों का ना होना, व्यापार के साधनों का ना होना यानी कि एक अच्छे बाजार की उपलब्धता ना होना, इन सब के अभाव में कृषि का आधुनिकीकरण और व्यवसायीकरण संभव नहीं हो सका है। एक बात हो गई। <coughs> अतः राज्य अर्थव्यवस्था के सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र, राज्य अर्थव्यवस्था यानी कि बिहार राज्य की अर्थव्यवस्था का सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र क्या है? कृषि है। ये बात हुई क्लियर। तो बिहार राज्य की अर्थव्यवस्था के सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र में रोजगार के अवसरों का विस्तार नहीं हो सका है, तो इस वजह से कृषि का पिछड़ापन है और कृषि के पिछड़ेपन की वजह से बिहार राज्य में ग्रामीण बेरोजगारी है। एक बात हो गई क्लियर। चलिए दूसरी बात की तरफ चलते हैं, कृषि की प्रधानता। ठीक है, अब <coughs> भाई कृषि की प्रधानता कैसे? एक तरफ बोला जा रहा है कि कृषि के पिछड़ेपन के कारण बिहार राज्य की जो ग्रामीण बेरोजगारी है वो समस्या है, दूसरी तरफ कृषि की प्रधानता, अब भाई ज्यादा कृषि है तब भी समस्या है। कैसे समस्या है? कृषि बिहार की अर्थव्यवस्था का आधार है, ठीक है, बिल्कुल है। गैर कृषि क्षेत्र, ठीक है, गैर कृषि क्षेत्र विशेषकर उद्योग धंधों के अविकसित होने के कारण रोजगार के बहुत कम अवसर उपलब्ध हैं। यानी कि बिहार राज्य की अर्थव्यवस्था जो है कृषि पर आधारित है, ना कि दूसरे क्षेत्रों पर आधारित है, यानी कि उद्योग धंधों पर आधारित नहीं है। उद्योग धंधे अविकसित हैं, विकसित नहीं हैं। लगभग 80% जनसंख्या जो है कृषि एवं उससे संबंधित क्रियाकलाप में लगी हुई है, यानी कि बिहार राज्य की 80% ग्रामीण जनसंख्या जो है किसमें लगी हुई है? कृषि में लगी हुई है। मात्र 20% जनसंख्या किसी दूसरे तरीके के रोजगार में लगी है। तो कृषि पर जनसंख्या के इस बोझ के कारण ही गांव में बेरोजगारी की समस्या है, यानी कि कृषि का पिछड़ापन ही साथ ही साथ कृषि की प्रधानता भी, दोनों कारण जो है ग्रामीण बेरोजगारी के कारण है। तीसरी बात, तीसरी बात करें कि कृषि आधारित उद्योगों का अविकसित होना, यानी कि कृषि तो है, कृषि की प्रधानता है, लेकिन कृषि आधारित जो उद्योग हैं वो अविकसित हैं। ठीक है, तो बिहार राज्य में कृषि उत्पादन पर आधारित उद्योग विकसित नहीं है, जिसके कारण बिहार की चीनी, जूट और कागज की मिलें बंद हो चुकी हैं। चीनी, जूट और कागज ये क्या है? कृषि उत्पाद ही तो हैं, तो इनसे क्या होता है? कृषि उत्पाद ही हैं, तो इनके भी उद्योग होते हैं, यानी कि कच्चे माल से जो है उत्पाद तैयार किया जा रहा है, रॉ मटेरियल से एक प्रोडक्ट बनाया जा रहा है, तो ये प्रोडक्ट बनाने की जो उद्योग हैं, मिलें हैं, वो बंद हो चुकी हैं, यानी कि कृषि आधारित उद्योग जो है विकसित नहीं है और जो थे वो भी बंद हो चुके हैं। क्लियर हुई बात? तो इस तरीके से जो है ग्रामीण <coughs> बेरोजगारी पनप रही है। अब हम देखें कि बिहार राज्य में ग्रामीण बेरोजगारी को दूर करने के उपाय कौन-कौन से हो सकते हैं। तो पहला है कि भाई कृषि का विकास करो। कारण क्या था? कृषि का पिछड़ापन।
ठीक है, अब उपाय क्या है? जो पिछड़ा है उसका विकास करो, उसको आगे लेके आओ, तो कृषि का विकास करना है। बिहार की कृषि व्यवस्था बहुत उन्नतशील हो सकती है। कैसे? पर अविकसित होने के कारण यहाँ मौसमी और छिपी हुई बेरोजगारी मिलती है। अब कृषि जो है विकसित अवस्था में नहीं है, तो इस वजह से वहाँ पर मौसमी बेरोजगारी दिखती है और छिपी हुई बेरोजगारी भी मिलती है। अतः कृषि का उचित एवं समुचित विकास होना जरूरी है। वहीं सिंचाई के साधन एवं वैज्ञानिक कृषि को प्रोत्साहन दिया जाए। अगर सिंचाई के साधन जो हैं नए नए लाए जाएं, पर्याप्त सिंचाई व्यवस्था हो और वैज्ञानिक तरीके से कृषि हो, तो कृषि क्षेत्र का विकास किया जा सकता है और ग्रामीण क्षेत्र में जो बेरोजगारी है उसको कम किया जा सकता है। एक समाधान देखा। अब देखें, ग्राम की बात हो रही है, गांव की बात हो रही है, तो गांव के जो छोटे छोटे उद्योग हैं, लघु उद्योग और कुटीर उद्योग, तो ग्राम उद्योगों के विकास जैसे कुटीर एवं लघु उद्योगों की स्थापना करी जाए। बिहार राज्य में जो सब्जी और फल का उत्पादन बहुत अच्छे से होता है, तो सब्जी एवं फल उत्पादन में बिहार एक अग्रणी राज्य है, तो सब्जी और फल आधारित जो प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं उनसे संबंधित जो उद्योग लगाए <coughs> सॉरी उनसे संबंधित जो उद्योग लगाए जा सकते हों, तो उन उद्योगों का कुटीर उद्योग और लघु उद्योगों के रूप में विकास किया जाए। यानी कि खेती से ही प्राप्त होने वाले जो प्रोडक्ट हैं, कृषि से संबंधित उत्पाद जो हैं, उन्हीं से संबंधित कुछ उद्योग धंधे लगाए जाएं, तो ग्राम में यानी कि बिहार की ग्रामीण अर्थव्यवस्था जो है वो गिरती जा रही है, ग्रामीण बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, उस चीज़ को, उस बेरोजगारी को हम धीरे धीरे करके कृषि से ही, कृषि के माध्यम से ही हम जो है उस बेरोजगारी को ख़त्म कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ उद्योग भी ऐसे लगाए जाएं जो कृषि आधारित उद्योग हैं, और जहां 80% जनसंख्या सिर्फ और सिर्फ कृषि पर आधारित है, उसको किसी दूसरे काम में भी लगाया जाए। अब उद्योग खोले जाएंगे तो अर्थव्यवस्था का जो द्वितीय क्षेत्र है उसके जरिए भी रोजगार की संभावना जो है क्या है, बढ़ जाएंगी। तो इस तरीके से जो है धीरे धीरे करके <coughs> एक एक चीज पे ध्यान देके, यानी कि गांव के एरिया में, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो भी संसाधन उपलब्ध हैं उन्हीं संसाधन को अच्छे से विकसित करके और उन्हीं संसाधनों का बहुत अच्छे तरीके से उपयोग करके, वैज्ञानिक तरीके से उपयोग करके अगर काम में लाया जाए उन संसाधनों को, तो उन्हीं संसाधनों के प्रयोग से, उन्हीं रिसोर्सेज के यूज से ग्रामीण बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। क्लियर हुई ये बात कि <coughs> ग्रामीण बेरोजगारी के क्या कारण हैं और हम क्या उनकी समस्या के समाधान निकाल सकते हैं। इतनी बात हुई क्लियर। तो आज के सेशन में जो है हमने क्या क्या किया, आज के इस सेशन में जो है हमने क्या-क्या देखा, आज के सेशन में हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे, साथ ही साथ बीच-बीच में कई सारे क्वेश्चंस भी आप सभी से मैंने पूछे। सारे आंसर जो है आप लोग बराबर दे रहे हैं। और <coughs> जिनने भी, जिनने भी आज के सेशन को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो फटाफट से आप लाइक और शेयर कर दें। जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस चैप्टर की इंफॉर्मेशन पहुंच जानी चाहिए। आज का जो सेशन था महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर का था, यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का सेशन था। ये एक ऐसा सेशन होता है, Magnet Brains आपको ये सेशन प्रोवाइड कराता है और ये सेशन जो है एक ऐसा सेशन होता है जिसके क्वेश्चन आंसर जो है, जिसके क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है, ज़्यादा संभावना होती है। तो आज का जो सेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन था, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी को शेयर करना है। तो आज की जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण थी आप सभी के लिए। इस चैप्टर का आपको फिर से पूरा रिवीजन करना है। कैसे करना है? जिस तरीके से मैंने आपको पढ़ाया है, तीन पार्ट में <coughs> इस, इस चैप्टर को आप तक मैंने पहुंचाया है। तीन पार्ट्स में ये क्वेश्चन चैप्टर जो है हमने पढ़ा है। उसके बाद हमने अभ्यासगत प्रश्नोत्तर जो है हल किए थे। उसके बाद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आप तक पहुंचे हैं। उसके बाद आज के सेशन के माध्यम से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आप तक पहुंचे हैं। अब आगे मैं आपके लिए क्या लेके आऊंगी इस चैप्टर का आखिरी स्टेप कौन सा होता है? वन शॉट रिवीजन, यानी कि कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, जिसके माध्यम से आप कम समय में पूरे चैप्टर का रिवीजन कर सकते हैं। क्लियर हुई बात? तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बने रहें Magnet Brains के साथ। और Magnet Brains की सारी अपडेट आपको कैसे मिल सकती है, कैसे मिल सकती है? हमारे यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट से। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? <coughs> चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपके पास जो है एक अल्गोरिदम में सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। अब आपको और क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कराता है Magnet Brains? आपको ये सारे टॉप कोर्सेज जैसे कि सीबीएसई इंग्लिश मीडियम, दूसरी बात cbse Hindi medium, UP board, bihar board, MP board, ये सारे कोर्सेज जो हैं किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज बहुत ही क्वालिटी एजुकेशन के साथ आप तक चैप्टर वाइज पहुंचाए जाते हैं विद सॉल्यूशन, ठीक है। और साथ ही साथ क्या-क्या प्रोवाइड कराया जाता है यहाँ पे, यहाँ पे आपको मिलेगी स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस, CUET, NTSE और ओलंपियाड, इतने सारे टॉप कोर्सेस अवेलेबल हैं, वो भी क्वालिटी के साथ और एकदम फ्री। और क्या चाहिए आपको? तो मैग्नेट ब्रेन से बने रहने के लिए आपको क्या करना है, आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। और साथ ही साथ यहाँ पे मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में क्या चीज़ें मिलने वाली हैं, ई बुक्स और ई नोट्स भी मिलने वाले हैं। साथ ही साथ हम अवेलेबल हैं <coughs> कहाँ कहाँ पे, यूट्यूब के अलावा कहाँ कहाँ है? फेसबुक पे, इंस्टाग्राम, ट्विटर एंड टेलीग्राम पर भी Magnet Brains अवेलेबल है। तो फटाफट से जो है चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। खुश रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। Thank you so much.